हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Duggu kitchen & vlogs में। फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ एक और नई रेसिपी लेकर आम की। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे कच्चे आम से बहुत ही स्वादिष्ट सी यूनिक तरीके से चटनी। ये चटनी आप स्टोर करके रख सकते हैं, तीन से चार दिन तक ये ख़राब नहीं होंगी और ये काफ़ी स्वादिष्ट बनेंगी। बहुत ही अलग तरीके से हम इसे बनाएँगे, इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा और बनाने का तरीका भी इसका यूनिक ही होगा। चलिए फ्रेंड्स, बनाना हम शुरू करते हैं बिना देर किए। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे तीन आम लिए हैं और ये पांच छोटे साइज़ की प्याज है, एक लहसुन है और ये चार लाल मिर्ची है सूखी हुई। इन सबको हम बढ़िया से भुनेंगे चूल्हे पे। तो मैंने ये यहाँ पे रख दिया है ये आम को इस तरीके से और गैस का फ्लेम अब मीडियम कर लिया है। इनको बराबर से हम साइड चेंज करते हुए भून लेंगे। वैसे तो जो ये कच्चे आम होते हैं, इनको अगर हम डायरेक्टली आग में भुने तो बहुत ही अच्छे होते हैं, भुनने के बाद टेस्टी हो जाते हैं। और लेकिन हम इसे गैस पे भून ले रहे हैं। ये देखिए, एक आम मैंने भून लिया है और ये जो दो आम बचे हैं इनका भी साइड चेंज करके मैं इनको भून दे रही हूँ। इसी प्रकार से हम सारे आम को भून के हटा लेंगे। और अब हम इस पे भुनेंगे प्याज को। तो मैंने एक एक करके सारी प्याज रख दी और ये लहसुन भी रख दिया मैंने। इन्हें भी हम साइड चेंज करके भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी अगर आपको पसंद आएगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और यहाँ पे मैंने प्याज लहसुन को भून के हटा लिया है। ये जो मिर्च है लाल वाली, इसको भी मैंने थोड़ा सा भून के चटका लिया। अब हम गैस को ऑफ़ करेंगे और इन सबको ले चलते हैं प्लेट में छीलने के लिए। तो आम ठंडे हो गए हैं, मैंने इनका छिलका उतार लिया है। ये देखिए, बहुत ही आसानी से छिलका भी उतर जा रहा है। और फ्रेंड्स, आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। गर्मियों के दिनों में तो इसका पना बनाया जाता है इसी तरीके से इनको भून करके। और दाल में भी इसको हम डाल के खाते हैं। पहले के लोग आम को ऐसे दाल में पका के डालते थे, वो भी बहुत स्वादिष्ट लगता था। तो ये देखिए, मैंने सारे आम को ऐसे छील लिया। अब मैं इनको काट लूँगी, जो इसका पल्प है निकाल लूँगी और इसकी गुठली को अलग कर लूँगी। वैसे देखा जाए फ्रेंड्स तो कच्चे आम के भी बड़े फ़ायदे हैं। इससे हम बहुत ही अलग-अलग तरीके की रेसिपीज़ भी बना सकते हैं। और अगर इस तरीके से आग में पका के खाएं तो हमें जो गर्मी में लू चलती हैं, लू भरी हवाएं, उनसे हम बच सकते हैं। हमें बहुत लू नहीं लगेगा, गर्मी नहीं होगी। और ये देखिए, पल्प निकालने के बाद मैंने भुनी हुई मिर्च और ये प्याज छील करके डाल दिया है, इसमें मिला लिया है। और ये मैंने लहसुन भी ले लिया है कुछ कलियों को, पूरा लहसुन मैंने नहीं लिया है।
और ये देखिए, मैं प्याज को थोड़ा सा दो भाग में रफली काट के डालूँगी ग्राइंडिंग जार में, क्योंकि अच्छे से हमारा चटनी इसमें ग्राइंड हो जाए। वैसे तो फ्रेंड्स, हम ये कच्चे आम की चटनी बिना पकाए भी बना सकते हैं, क्योंकि इससे जो चटनी बनती है वो भी बहुत स्वादिष्ट होती है। उसे हम सिलबट्टे पे पीसें और इसमें हरी मिर्च, कच्चे आम, लहसुन मिला करके नमक वगैरह डाल के बनाते हैं, वो चटनी भी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। लेकिन ये हमारी चटनी थोड़ी यूनिक तरीके से बनेगी और इसका टेस्ट भी काफ़ी यूनिक होगा। हम इसे स्टोर भी कर सकते हैं ज़्यादा देर तक। तो हम चलिए अब बनाते हैं, इसको पहले ग्राइंड करते हैं। इसमें मैं थोड़ा सा रोस्ट की हुई मूंगफली भी मिला रही हूँ। अगर आपके पास कच्चा नारियल है तो वो भी मिलाइए। और यहाँ पे एक चम्मच मैंने काला नमक मिला लिया है, आप चाहे तो सादा नमक मिला लें। और ये देखिए, मैंने बिना पानी डाले कितने अच्छे से इसको फाइन पेस्ट बना लिया है। चटनी को मैंने पीस लिया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से हमारी चटनी अब बन के तैयार है। इसे हम खाने के लिए सर्व करेंगे। चावल के साथ, रोटी के साथ, पूड़ी पराठा, किसी भी चीज़ के साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये चटनी। तो फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।